बिहार के बाहुबली नेता और पूर्व सांसद आनंद मोहन के जेल से बाहर घूमने के मामले में एक बार फिर बड़ी कार्रवाई हुई है। सहरसा के डीएम आनंद शर्मा की जांच रिपोर्ट के आधार पर जेल विभाग ने सहरसा जेल के जेलर समेत तीन अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया। जानकारी के मुताबिक जेलर मृत्युंजय कुमार, मुख्य वार्डन दानी प्रसाद यादव और वार्डन हरिनंदन कुमार को निलंबित किया गया है। इनसे जवाब मांगा गया है कि जब पेशी के लिए निकले आनंद मोहन जेल में समय से वापस नहीं लौटे तो एक्शन क्यों नहीं लिया गया। बता दें कि गोपालगंज के तत्कालीन डीएम कृष्णैया हत्याकांड में उम्र कैद की सजा काट रहे पूर्व सांसद और बिहार के बाहुबली नेता आनंद मोहन के जेल से बाहर घूमते पाए जाने पर राजनीतिक घमासान मचा हुआ है।